देवरा पंचेत के चंदपुर गाउं के वॉर्ड एक में धर्मेंदर दास्त की संदेग दिस्तिती में मौत हो गई मिर्तक धर्मेंदर के परजनों ने बताया कि जब शुक्रबार की सुवे 10 पचे धर्मेंदर को खाना देने के लिए गए तो देखा कि युवक के सर में गंभीर जख्म ता जिससे ब्लड भी आ रहा था और युवक में तवस्था में था देश में हो रहे राश्पती चुनाव को लेकर कॉंग्रस के राश्य महासचीव तारीक अनवर की बात करें तो उन्होंने बड़ा बयान दिया है अनवर ने कहा है कि सत्ताधारी दल भाजपा अपने रसुक का इस्तिमाल कर कभी CBI तो कभी ED तो कभी Income Tax का नोटिस भिजवा कर यह दवाव देती है कि अगर आप साथ नहीं देंगे तो कारवाई होगी इसका इस्तवाल कर रहा है कि एक Income Tax को यूज कर रहा है तो जब वो इस बात पर आमादा हो कि हमको हर हालत में कोई भी चुनाओ को जीतना है तो इस राश्कवधी चुनाओ में भी हम लोगो ने देखा कि कई ऐसे मुख मंत्रियों को उनको दवाव में किन सरकार ने लिया बोदी जी के सरकार ने लिया उनको इडिकर नोटिस है उनको दूसरा एक परकार से धंकी दी जाती है कि अगर आप नहीं साथ दीजेगा तो आगे कारवाई होगी बेगुसराई में सांसत किंद्री मंत्री गिरीराज सिंग दो दिवसी दोड़े पर बेगुसराई पहुँचे जहां गिरीराज सिंग ने सी मरिया धाम में कृष्ण दुर्गा पूजा के नौमी के मौके पर हवन कर पूजा पाठ किया के रिराज सिंग ने कहा कि वह दो दशक से स्वामी चिदानंद जी महराज के आश्रम में आते रहे हैं आज नौमी के मौके पर हवन में भी उन्होंने हिस्सा लिया मरिया धामने, बाबा, शिरात्मन जी महराज से लगभर लगता है कि एक दसक, दो दसक से उपर से हम इनके चबून आते हैं ने गंगा फुत्र के नाम से भी लोग इनको मानते हैं और अपने शनातन में चार नौरात्र मनाई जते हैं जिसमें ये ग्रिष्म नौरात्र का आज नम्मा देन, तो आज हवन काज रखा गया, मेरा भी शौभाग्य हुआ कि मैं आया, समाज में अमन, चैन, सांती, समाज में समाजिक वैमनसता खत्म हो और दुष्टों का नास आज जो चुना हो रहा है, वह जक्त, महा सकीव और संजुक सकीव के पत्पर हो रहा है, शेस पहां के जो होते हैं, वह निकाजित हो चुगे हैं मदुवानी की बेनी पट्टी थाना पुलिस ने थाना शित्र के वसेट में अलग-अलग कारवाई कर 274 बोतल नेपाली देशी और 561 बोतल अंग्रेजी विदेशी शराप समीत 835 बोतल शराप के साथ 5 तसकरों के धरदा बुचा है इसके अलाबे कार, एक बाइक और स्कूटी को भी जब्त किया गया, बेनी पट्टी थाना परिसर में प्रेसवारता करते वे एस्टी प्योग पुलिस उपाधिक्षा कारोन कुमार सिंग ने इसकी अदिक जान कारी दी है 12 बेरासी 500 लीटर और 540 लीटर उल्शराफ बरामद हुआ है दो एक मोटसाइकिर बरामद हुआ है, एक चरपःया बरामद हुआ है और एक एस्कूटी बरामद जो आप देख रहे हैं लगा हुआ है धे लगातार छापामारी अभियान है लगी सराइ में नगर्थाना पुलिस ने क्यों नदी से अग्यात महिला का शब शत्विशत हालत में बरामत किया है हाला कि शब की पहचान अब तक नहीं हो सकी है नगर्थाना पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोश्ट माटव गिने सदर स्पताल भेजा है और शब के शिनाक्त में जुटके हैं बताया गया कि शब दो तिन दिन पहले का है बुर्विच अंपारन के सुगोली प्रखन की ग्राम पंचाय दक्षनी सुगाउं डीह बस्ती में आज़ादी के अमरित महुत सव अंतरगत आन्यदाता देव भवा किसान भागीदाडी को लेकर से अकारãyता विभाग के दौरह किसान चौपाल का आयोजन क्या गया इसकारेक्रम की मुख्यती थी आरके पात्रा मोजुद रहें इस कारेक्रम काया उजन समाज सेवी सहसेना के पुर्वधिकारी रामप्रित प्रसाद के आगरा पर भारत सरकार के दौरा कराए गया तो पायक्स को इसलिए फोकस किया जा रहा है क्योंकि यह गाउं की संस्ता है गरीवों की संस्ता है दुर्वल और कमजोड़ वर्वक के लोगों की संस्ता है उनकी वित्य जरूरत जैसा है किलसी से सम्मंदित जो इंतरी करन है किपूस है् कि अंत किसंग यहां वह खात हो बीज हो उननत किस्म का बीज हो अचपह उन्ध का वह भंदारन हो यह मुझरखत सेवाएं ईह सभी पैक्स के माद कहुं से मिल सकता इस बात कि है कि सदस आम आदमी सादस के मद्वानी के बेने पर्टी के मुराइट पंचाइत में कोसी नहर की उप्शाखा तकरीवन साच फुट की दूरी में तूट गई जिससे मुरायट पंचायत के चारवाट प्रभावित हुए है साथी करीप 400 एकड खेत में पानी फैल गया है पानी फैलने से इनने सेकड़ो एकड में लगी फसल पानी में जूब गई है बताया गया कि कई किसान अपने खेतों में फसल लगा चुके थे ग्रामिनों की माने तो फाटक और नहर की देखवाल को प्रतिनियुक्ति अनुरक्षक बवनकुमार पासवान और रामदायाल पासवान के द्वारा फाटक में सभी 6 दरवाजे को बंद कर दिया गया जिसके वज़ा से नहर पर दवाब बढ़ने लगा और अत्याधीक दवाब बढ़ जाने के कारण नहर का मांथ तूट गया और फिलालेजी के साथ इस ब्लटन में इतना ही तमाम अपरेर्स के लिए बने रहें बिहार नियुस के साथ नमस्कार